तो हेलो गाइस, ये है मेरा vlog 76 and yes welcome back to the new vlog. तो यार आज मैं ये व्लॉग थोड़ा लेट चालू कर रहा हूँ क्योंकि मैं सुबह उठ के कॉफ़ी वगैरह पी के मोदी जी का गाना सुन रहा था। यार ये पता नहीं एआई क्या क्या करेगा भाई। एनीवेज सबसे पहले तो मैं अपना डेली टारगेट बना लेता हूँ, बाकी आज देखते हैं क्या क्या करना है क्या नहीं करना है, पर पहले अपने डेली टारगेट शेड्यूल कर लेता हूँ, फिर आगे देखेंगे। मैं ये डेली टारगेट रोज़ ही बनाता हूँ एंड इसमें से कई चीज़ें पूरी होती हैं एंड कुछ कुछ चीज़ें पूरी नहीं होती कभी कभी, तो इट्स ओके, हम कोशिश करते हैं बस जितना लिखा है उसे पूरा करें। तो यार यही है मेरा आज का डेली टारगेट। आज मुझे बस फिजिक्स का लेक्चर करना है और केमिस्ट्री का लेक्चर करना है। फिजिक्स में मुझे दो लेक्चर करने हैं क्योंकि मेरा उसका थोड़ा सा बैकलॉग था। बाकी अपने 75 डेज चैलेंज का तो आज डे 69 है एंड, uh, उसमें भी आज बस वही है, कुछ ज़्यादा स्पेशल नहीं है, आज खाली क्वेश्चंस करने हैं एंड बाकी सारी चीज़ें करनी है। आज पी वाई क्यू नहीं करूँगा क्योंकि मेरा बैकलॉग था जैसे मैंने बताया ना, तो इसीलिए। बाकी तो मैं सबसे पहले अपना बायोलॉजी चालू करता हूँ। तो बायो में अभी मैंने कुछ ही दिनों पहले मॉलिक्यूलर बेसिस वाला चैप्टर ख़त्म किया था एंड अभी मैंने ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ चालू कर दिया है क्योंकि मैं कैसा है कि पीडब्ल्यू में अल्फ़ा सीरीज़ को फॉलो कर रहा हूँ ना, मतलब अल्फ़ा सीरीज़ में मैम जो जो चैप्टर चालू कर रही है मैं वही वही चैप्टर चालू कर रहा हूँ, फिर इसीलिए मैं अल्फ़ा सीरीज़ वाले ही टेस्ट देता हूँ एंड जो जो चैप्टर मैम उसमें चालू करती है मैं वो चालू कर लेता हूँ। क्योंकि यार अल्फ़ा और लेजेंड के अभी चैप्टर्स अलग चल रहे हैं जहाँ तक मैंने देखा है। लेजेंड में तो ऋषभ सर ने ऑर्गेज, ऑर्गेनिज्म वाला चैप्टर चालू कर दिया एंड अल्फ़ा में अनुष्का मैम ने मॉलिक्यूलर बेसिस वाला चैप्टर चालू किया। पता नहीं ऐसा अलग अलग क्यों चल रहा है, पर जो भी है अपने को क्या, अपने को तो करने से मतलब है। वैसे भी मैं यूट्यूब से वन शॉट ही करता हूँ क्योंकि मैंने बताया मैंने लास्ट ईयर लेक्चर देख रखे हैं, मुझे बार बार ये बताना पड़ता है क्योंकि कभी कभी जो नए बंदे होते हैं ना उनको समझ नहीं आता कि मैं वन शॉट क्यों कर रहा हूँ। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग भी डायरेक्ट वन शॉट पे जाओ, पहले एटलीस्ट एक से दो बार तो बैच के लेक्चर्स देखना ज़रूरी है ही ब्रो। पर अगर आपका बहुत ज़्यादा बैकलॉग रहेगा, मतलब कि लगभग पाँच छः सात आठ चैप्टर का बैकलॉग रहेगा ना, तो, तो आपको वन शॉट ही देखना पड़ेगा, है ना, क्योंकि अब आपने टाइम गवा दिया है अभी, तो आपके पास अभी उतना टाइम नहीं बचा जितना बाकियों के पास टाइम बचा है जिनका बैकलॉग नहीं है। तो थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करके भी चलना, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर वक्त हार्ड वर्क ही करे, स्मार्ट वर्क कभी-कभी करना पड़ता है, थोड़ा बहुत किसी चीज़ों से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो गाइज़ अभी मेरे बायोलॉजी का भी लेक्चर पूरा हो गया एंड मैंने साथ में उसकी एनसीईआरटी रीडिंग भी कर ली। अभी मैं फ़िलहाल इसके बाद अपना शॉर्ट्स एडिट करूँगा, फिर खाना खाऊंगा, देन आगे के लेक्चर्स कंटिन्यू करूँगा। बायोलॉजी के लिए आज के लिए इतने था, आज मैंने उतना ज़्यादा नहीं किया बिकॉज मुझे आज फिजिक्स के दो लेक्चर करने हैं, तो थोड़ा सा बायोलॉजी से मैंने टाइम बचा लिया। तो चलो फटाफट से इसकी एडिटिंग ख़त्म करता हूँ एंड साथ में मैंने मॉन्स्टर ड्रिंक ले लिया था, पर मुझे पता नहीं था इसका स्वाद इतना गंदा आता है यार।
वैसे यार आगे बढ़ने से पहले ना मुझे आपको एक छोटी सी बात बतानी थी, और वो छोटी सी बात है ये ये छोटू सी बुक दिशा पब्लिकेशन की। एंड यार ये बुक जितनी ज़्यादा छोटी दिखती है ना, उससे कई ज़्यादा यूजफुल है ये, क्योंकि इसमें ना आपको पूरा एनसीईआरटी एक छोटू सी बुक में कवर किया गया है। क्योंकि इस बुक में ना बहुत सारे शॉर्टकट कॉन्सेप्ट्स दिए हैं, टिप्स दिया है, ट्रिक्स दिया है फास्टर रिवीजन के लिए और फास्टर लर्निंग के लिए। एंड इसमें ना जैसे मैंने आपको बताया कि टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगे ना, आपको सब कुछ चैप्टर वाइज मिलने वाला है और इलिस्ट्रेशंस रहेंगे शॉर्टकट सॉल्यूशन के साथ, पीवाईक्यू के साथ, और important formula for quick revision भी मिल जाएगा आपको इसी बुक में। एंड इसके फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के कॉम्बो में ये वाली एक बुक है बायोलॉजी की। इस बायोलॉजी वाली बुक में ना आपको न्यूमोनिक्स मिलेगा जो कि चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज सारे एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स कवर करेगा। जैसे कि आप लोग ये देखो, यहाँ पे एनसीईआरटी के हर एक इंपॉर्टेंट लाइन और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लिखा गया है, साथ ही में उसकी पीवाईक्यूज भी मेंशन किए गए कि इस ईयर में ये वाले पॉइंट से पीवाईक्यू आया है। तो ये बुक तो बहुत ज़्यादा यूजफुल है, अगर आप लेना चाहोगे तो आप तीनों सब्जेक्ट के लिए बाय कर सकते हो क्योंकि ये कॉम्बो में अवेलेबल है। तो यार देर मत करो, प्रिपरेशन चालू करो दिशा पब्लिकेशन के साथ, बहुत ही प्यारी बुक है। एंड सबका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको चाहिए रहेगा तो आप ले सकते हो। तो यार मेरे शॉर्ट्स का एडिटिंग भी पूरा हुआ एंड अभी मैंने इसे फ़िलहाल रेंडर पे लगा रखा है। मैंने साथ में पीसी में ये अपना चैनल खोल रखा था क्योंकि मैं सोचा कि चलो साथ में प्रमोशन भी हो जाएगा मेरे चैनल का। एनीवेज अभी टाइम ऑलमोस्ट पाँच बजने आए हैं एंड uh, अभी मैं इसके बाद तो शायद फिजिक्स का लेक्चर कंटिन्यू करूँगा, फिर थोड़ी देर मैं जाऊँगा बाहर, फिर उसके D P Ps, questions and बहुत सारी चीज़ करनी है। वैसे अपना ये जो चैलेंज है ये भी बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है, अभी तो लगभग पाँच ही दिन बचे। तो मैं इसके बाद सोच ही रहा था कि अगला चैलेंज क्या करना है। एंड आज का शॉर्ट्स एडिट करते वक्त ना मैंने एक लाइन डाली है, ये वाला शॉर्ट्स जाके चेक करना, कि मेरा मन तो करता है कि मैं भी यार वो माना कि मुश्किल है सफ़र ये वाला गाना लगा के मस्त अपने शॉर्ट्स को वायरल कर दूँ, लेकिन फिर कुछ फ़ायदा नहीं है ना, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि मैं अच्छा खासा कुछ कंटेंट दूंगा एंड इंटरेक्शन करने के लिए मैं वॉइस ओवर करता हूँ ताकि हमारा इंटरेक्शन भी अच्छा सा रहे एंड मैं अच्छे से डिस्क्राइब कर पाऊँ कि मैं क्या कर रहा हूँ। नहीं तो ऐसे शॉर्ट्स पे जिनमें गाना लगा दो ना, मस्त अच्छे खासे व्यूज़ जाते हैं मोस्ट ऑफ द केसेस में। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि गाना लगाओ तो व्यूज़ जाएंगे ही जाएंगे, लेकिन क्या है कि आजकल वो गाना इतना लोगों ने यूज़ कर लिया है कि अब वो इरिटेट होने लगा है, इसलिए मेरा मन नहीं करता उसको यूज़ करने का। एंड मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं अभी सोच ही रहा था कि मैं अगले चैलेंज क्या करूँगा, कैसे शॉर्ट्स डालूंगा या फिर लॉन्ग वीडियोस डालूंगा, कैसे करके मैं अच्छे से आप लोगों को चीज़ें डिस्क्राइब कर पाऊंगा जो जो मैं कर रहा हूँ। तो देखते हैं क्या करूँगा मैं अगले चैलेंज में। फिलहाल तो मैं अपना शॉर्ट यूट्यूब पे अपलोड कर देता हूँ फटाफट, फिर अपना फिजिक्स का लेक्चर चालू करता हूँ।
तो फिजिक्स में वैसे तो मेरा बैकलॉग है एंड उतना ज़्यादा नहीं है यार, ऐसा नहीं है कि 10-12 लेक्चर, खाली मेरे 2-3 लेक्चर की है। पर कैसा है कि वो रोज़ कल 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 पे शिफ्ट होते जा रहा है, क्योंकि सर रोज़ नए नए लेक्चर लेते जा रहे हैं। एंड अभी तो कैसे यकीन बैच में जो केमिस्ट्री का लेक्चर है वो भी कैंसिल कर दिया है 15 तारीख तक। तो अभी सारे टीचर ना केमिस्ट्री लेक्चर पे जो हाथ मार रहे हैं ना, सब एक्स्ट्रा क्लास लेने की प्लान कर रहे हैं। तो बाकी सबके एक्स्ट्रा क्लास मेरे को चल जाएगा, लेकिन फिजिक्स का एक्स्ट्रा क्लास भाई बहुत दिमाग ख़राब करता है, क्योंकि एक तो ऐसे उसको करने में टाइम लगता है, ऊपर से एक्स्ट्रा क्लास ले लेंगे। अभी मैंने देखा कि इसके अगला वाला लेक्चर 3 घंटे कितने मिनट का तो है यार, और फिर ऊपर से सर कल एक्स्ट्रा क्लास भी लेने वाले, भाई गजब है यार। चलो कोई ना, वैसे भी अभी दिवाली वेकेशन आने वाली है एंड ऐसा तो है नहीं कि भाई हम दिवाली वेकेशन में छुट्टी ही मनाएंगे, क्योंकि वैसे भी अपना पूरे टाइम छुट्टी ही तो चलता है। तो दिवाली वेकेशन में अच्छा खासा चीज़ें कवर करने की कोशिश करूँगा मैं, बाकी तो जैसा रहेगा जो जो पढ़ूंगा सब मैं अपने व्लॉग्स में दिखाता रहूँगा। एंड I hope कि आप लोग भी अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू ही रखोगे, क्योंकि ऐसा कोई है नहीं जिसके कोई भी बैकलॉग नहीं है। एंड अगर बैकलॉग नहीं भी रहेंगे तो भी भाई तुमको पढ़ना तो पड़ेगा ही ब्रो। तो यार चलो, मेरा फिजिक्स का ये जो आज वाला लेक्चर था ये तो पूरा हुआ एंड इसमें सर ने लास्ट में आधे घंटे ना वो कैरनॉट इंजन वाला टॉपिक पढ़ाया था, जो कि नीट के सिलेबस से निकाल दिया है। एंड यार टू बी ऑनेस्ट मुझे ये वाला टॉपिक बिल्कुल नहीं पसंद ब्रो, तो ना मैंने एक्चुअली स्किप कर दिया वो पार्ट, because देखो मुझे ऐसे भी नहीं पसंद। एंड अगर सर ने बोला कि जैसे जे डब्ल्यू हो जाएगा एंड सिलेबस का कंफर्मेशन हो जाएगा, क्योंकि क्या है कि जे डब्ल्यू और नीट का सिलेबस पूरा सेम दिया वर्ड टू वर्ड, मतलब फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात कर रहा हूँ मैं। तो अगर जे डब्ल्यू का पेपर हो गया एंड उसमें जो भी सिलेबस में टॉपिक दिया नहीं था और वो आ गया तो समझ जाएगा कि ये नीट में भी नहीं आएगा। तो फिर मैंने ये वाले टॉपिक्स तो अभी स्किप कर दिए। अगर सर ने बोला कि अगर जे डब्ल्यू में वो आ गया कहीं से भी टॉपिक, तो सर लास्ट में 2-4 लेक्चर लेके सारे डिलीटेड टॉपिक्स पढ़ा देंगे एंड लास्ट में ये पढ़ लूँगा मैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आएगा तो मैं पढ़ लूँगा, क्योंकि अगर नहीं आएगा ना तो मेरा बहुत नुकसान होगा भाई, क्योंकि मुझे ये ऐसे ही नहीं पसंद, मैं इसके पीछे इतना भेजामारी करूँगा, उसके बाद भी अगर ये नहीं आया ना तो <laughs> क्या ही बोलूँ मैं, तो इसीलिए मैं नहीं कर रहा फिलहाल के लिए। अभी इसका अगला लेक्चर करना है मुझे। तो गाइज एक्चुअली एक बात बतानी मुझे आपको, मैंने अभी अपने भाई के लिए IPhone 15 Pro मंगवाया था दिवाली के लिए। तो अभी वो घर आया अपने कॉलेज से। एक्चुअली वो एमपी में अपना कॉलेज कर रहा है, इंजीनियरिंग कर रहा है, वो थर्ड ईयर में है अभी। उसने कंप्यूटर साइंस वाला ब्रांच लिया था। तो अभी मैंने उसके लिए फ़ोन मंगाया था और फ़ोन आ चुका है। ये देखो, अ, फ़ोन मैंने अभी फ़िलहाल चार्ज पे लगाया है, तो अभी मैं उसे दूंगा, आपको दिखाता हूँ। एक, एक मैंने एक आइडिया प्लान किया, वो आपको दिखाता हूँ।
A few moments later.
तो गाइज हमारे भाई आ चुके हैं एंड भाई मैंने सुना आप बहुत दूर से आए हो फ़ोन लेने।
जी हाँ।
अच्छा, तो फिर आपको हमारी सर्विस कैसी लगी?
बढ़िया लगी।
बढ़िया लगी? तो यार इनके लिए गिफ्ट लाओ यार, गिफ्ट लाओ। हाँ ये लो आपका गिफ्ट IPhone 15 Pro। And, uh, ये बताओ आप लाइव फॉलो करते हो हमें? लाइव फॉलो करते हो?
जी जी हाँ करते हैं।
दिखाओ ज़रा, आप देखते हैं भाई हमें लाइव फॉलो करते हैं कि नहीं, दिखाओ। देखे तो आ, अच्छा अरे यार काटना पड़ेगा ये। आ, तो गाइज ये हमें लाइक फॉलो भी करते हैं एंड इनके लिए हमने गिफ्ट भी रखा है बहुत। तो आपको सर्विस अच्छी लगी हमारी? सबको बताओगे कैसा है हमारा सर्विस?
बढ़िया लगी।
बढ़िया लगी? ठीक है।
क्या बात है जी, एक्टिंग की बादशाह कसम से बहुत अच्छी वीडियो बनाई है, सही जिसे को ना बहुत गुड हो गया।
आजकल इंस्टाग्राम पे ऐसे ही ट्रेंड नहीं बनते, सारे शॉपकीपर यही बना रहे रील्स भाई, बहुत क्रिंज लगता है यार सच में। तो यार अभी मैंने अपना खाना भी खत्म कर लिया है एंड अभी बारी है फाइनली अपने केमिस्ट्री के लेक्चर की। तो मैं अभी केमिस्ट्री का लेक्चर करूंगा और आज मुझे फिजिक्स का दो लेक्चर करना था, लेकिन मैंने आज एक ही लेक्चर किया, वो इसीलिए क्योंकि आज यार टेस्ट एनालिसिस भी करना था ना, मैं भूल ही गया था उसके बारे में। तो अभी मुझे अचानक से क्लिक हुआ कि यार टेस्ट एनालिसिस करना है, तो मैं काम करूँगा अभी मैं टेस्ट एनालिसिस भी कर लूँगा और आपको अपना टेस्ट स्कोर भी दिखा दूँगा। तो ये वाला जो केमिस्ट्री का लेक्चर है ये मेरा बैकलॉग था जैसे मैंने बताया। तो आज बस फटाफट से इस डी एन एफ ब्लॉक को ख़त्म करना है। एंड यार डी एन एफ ब्लॉक जो लिटरली एक लेक्चर वाला टॉपिक है उसको सर ने चार लेक्चर में कवर किया है भाई, मतलब सीरियसली चार लेक्चर भाई। एंड मैं चाहता तो मैं भी इसका वन शॉट देख लेता, लेकिन इनऑर्गेनिक से मैं उतना ज़्यादा रिस्क नहीं लेता क्योंकि यार इसमें देखो करने के लिए ख़त्म करने के लिए ना ये इजीली दो घंटे में भी कवर कर सकते हैं, पर वही बात है कि इसको याद करना पड़ता है ना, क्योंकि इसमें समझने लायक तो कुछ है नहीं। तो फिर इसके लंबे लेक्चर देखो या छोटे लेक्चर देखो, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, खाली तुम्हें खुद से ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा इसके लिए। तो मैं वही करता हूँ, मोस्टली लेक्चर चलता रहता है, साथ ही मैं अपने नोट्स भी रीडिंग करता रहता हूँ एंड लेक्चर भी सुनता रहता हूँ, क्योंकि नोट्स मैंने ऑलरेडी लास्ट ईयर बना ही लिए, तो इस साल मैं नोट्स बनाता नहीं दोबारा, उससे बेहतर है कि मैं इस साल लेक्चर के साथ साथ ही अपने नोट्स की रीडिंग करता रहता हूँ। तो ये एक एडवांटेज है। बाकी मैंने अपना नोट्स अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर रखा है, तो अगर आपने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो जाके ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे बहुत सारे अपडेट्स भी देता हूँ, बहुत सारे डिस्कशन भी होते रहते हैं। तो बस चैनल ज्वाइन कर लो, लिंक आपको मस्त नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हाँ, ये चैनल को भी सब्सक्राइब मारो यार, मुझे गिव अवे रखना है, तुम लोग मुझे गिव अवे रखने ही नहीं दे रहे हो। और हाँ गाइज, मैं क्या बोलता हूँ, how about a Q and A on twenty K subscribers? तो ट्वेंटी के सब्सक्राइबर्स पे give away and Q and A दोनों कर दे क्या? वो तो डिपेंड करता है आप लोग जितने जल्दी ट्वेंटी के करोगे उस पे। तो अगर क्यू एन ए रखना है तो मुझे कमेंट में बता दो, और अगर रखना ही है असल में तो सब्सक्राइब कर दो। तो यार अभी मेरा केमिस्ट्री का भी लेक्चर पूरा हो गया एंड मैंने उसकी थोड़ी बहुत मतलब साथ ही में नोट्स की रीडिंग कर ली। बाकी मैं अपने 75 डेज चैलेंज में इसी चैप्टर का नोट्स का रीडिंग करने वाला हूँ। वैसे मुझे आपको टेस्ट स्कोर भी दिखाना था एंड अभी मुझे टेस्ट एनालिसिस भी करना था, तो मैं अभी सबसे पहले टेस्ट एनालिसिस करूँगा, उसके बाद फिर सीधा अपना 75 डेज रिवीजन चैलेंज करूँगा। आज मैं फिजिक्स का जो एक डीपीपी था वो नहीं करूँगा because test analysis पहले करना ज़्यादा ज़रूरी है। एंड वैसे भी अब इसके बाद तो अगले संडे को टेस्ट है नहीं, because अगले संडे दिवाली है, उसके अगले संडे टेस्ट होगा एंड फिर उसके बाद तो ए I T S आएगा भाई। एनीवे सबसे पहले मैं आपको अपने इस वाले टेस्ट का स्कोर दिखा देता हूँ। तो वैसे तो मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हूँ ये दिखाने के लिए, पर स्टिल देख लो।
तो फ़िलहाल जो अभी मैं टेस्ट का स्कोर दिखाने जा रहा हूँ ना वो है शॉर्ट टेस्ट, क्योंकि अभी इस संडे यही शॉर्ट टेस्ट ही हुआ था। एंड, uh, मैंने इसमें इस बार तो कुछ अल्फ़ा और लेजेंड वाला सिस्टम तो था नहीं, तो ये वाला शॉर्ट टेस्ट है। एंड मेरे इसके स्कोर है वन सिक्सटी नाइन, ठीक है, out of one ninety two of course. तो यही स्कोर आया है मेरा। एक्चुअली में ये मेरे पिछले बार से अच्छा ही स्कोर आया है। आई गेस लास्ट टू से थ्री टेस्ट से ज़्यादा अच्छा स्कोर आया है इस बार। एंड, uh, रैंक का मुझे आइडिया नहीं पिछली बार क्या था, मैं भूल गया एक्चुअली लास्ट टाइम क्या रैंक था, बस मैंने खाली मार्क्स चेक किया था। एंड बाकी अगर मैं आपको एक, uh, डिटेल एनालिसिस दिखाऊं तो फिर करेक्ट मेरे 43 क्वेश्चन थे एंड इनकरेक्ट मेरे तीन क्वेश्चन गए और स्किप मैंने दो किए थे। बाकी तो मेरे इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स के मार्क्स आपको दिखाता हूँ। बॉटनी और जूलॉजी में भाई मेरी एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट है यार, ये तो मैंने अभी देखा। ओके, अच्छा आया है। एंड uh, बाकी केमिस्ट्री में मेरे दो गलत है और फिजिक्स में एक गलत है। और uh, बाकी तो यार इतना ही था, अब इससे ज़्यादा आपको क्या ही दिखाऊँ। फिलहाल तो यार अभी का व्लॉग मैं यहीं पे एंड करता हूँ, बिकॉज आज के व्लॉग का जो भी टाइटल था वो तो आपको मिल गया कंटेंट। बाकी अब मुझे खाली क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है एंड पी वाई क्यूज़ करने और ये डी एन एफ व्लॉग का मैं रीडिंग करूँगा अभी। तो बस यार आज के व्लॉग में तो इतना था, बस ये बोलूँगा कि आपको जो स्क्रीन पे वीडियोस दिख रहे हैं ये अगर नहीं देखा होगा तो भाई देख लो। आजकल तुम लोग व्लॉग्स देखने में बहुत ज़्यादा कंजूसी कर रहे हो, तो चुपचाप से जाके देखो। मिलते सीधा मेरे नेक्स्ट व्लॉग में। Okay bye.